देश विदेश से सभी पशुपालक मित्रों को ब्रजेश तिवारी का राम राम नमस्कार। आप सभी मित्रों को नवरात्रि की बहुत बहुत शुभकामनाएं। मित्रों, आज जो हम वीडियो दिखा रहे हैं वो नरेश भाई के यहाँ से दिखा रहे हैं और जो भैंसें इसमें आप लोगों को देखने को मिलेंगी काफ़ी जेन्युइन रेट की भैंसें हैं। अभी ये मान लें बहुत चीपेस्ट रेट चल रहा है और आप लोग ये मौका चूके नहीं, क्योंकि अभी जो भैंसें खरीद के लेके जाएंगे वो आने वाले एक महीने बाद कम से कम बीस हज़ार का अंतर आएगा। तो आप लोग जल्द से जल्द भैंसें खरीद लें। और जो ये भैंसें आप लोग देख रहे हैं, ये छः भैंसें जो है सूरत जा रही हैं और वहाँ के एक तबेला के तबेले वाले हैं, उन्होंने मिल्क यील्ड के आधार पर ये भैंसें खरीदी हैं। अगर हम इसमें ब्यात काल की बात करें तो इसमें दूसरे और तीसरे ब्यात की भैंसें हैं। क्वालिटी आप लोगों को आप लोग देख सकते हैं, आपके सामने है। और अगर हम इसमें दूध क्षमता की बात करें तो चौदह से लेके अठारह लीटर तक। अगर हम प्राइस की बात करें इसमें तो इसमें पचासी हज़ार से लेके एक लाख दस हज़ार तक का रेट रहा है। तो आप लोग बारी से एक एक भैंस को देख लें अच्छी तरीके से और ख़ुद अंदाज़ा लगा लें कि कौन सी पचासी की हो सकती है और कौन सी एक दस की हो सकती है, कौन नब्बे की हो सकती है, कौन एक लाख की हो सकती है। तो आप लोग खुद मार्किंग करें और अपने अनुभव पे, अपने अनुभव को आप लोग लगातार बढ़ाते रहें, जिससे कि जब आप लोग ख़रीदारी के लिए जाएं तो आप लोगों को कोई ठग ना सके। अच्छी भैंसों का चुनाव करेंगे तो निश्चित तौर पे आपका डेयरी फार्म प्रॉफिट में जाने वाला है। अगर आप लोग अच्छी भैंसें नहीं खरीद पाएंगे तो लॉस का कारण भी बन सकता है। कहीं भी ख़रीदारी के लिए जाएं तो सबसे पहले प्रायोरिटी दें कि आप जनी हुई भैंसें खरीदें। नंबर दो, आप खुद दूध निकाल के चेक करें कि जितना किसान दूध बता रहा है वो दो टाइम या तीन टाइम या चार टाइम में बराबर उतना दूध दे रही है कि नहीं। एक बात ज़रूर है कि एक टाइम पे भैंस आधा लीटर ज़्यादा देती है, एक टाइम में आधा लीटर कम देगी। तो अगर मान लो किसान चौदह लीटर दूध बताता है तो एक टाइम हो सकता है साढ़े सात दे, एक टाइम हो सकता है कि सात दे, या एक टाइम सात दे, एक टाइम साढ़े छः दे, तो ऐसे हो सकता है। तो आप लोग अपने स्तर पर जांच परख ज़रूर करें।